हेलो एवरीवन, वेलकम तू दू देस अमेजिंग प्लेटफर्म आफ अवर चैनल, पनेशा फॉर कॉम्टेटिव इग्जैमनेशनस और आपको पता है अपना 1300 प्लस कॉमा निर्स का हम जो है कोर्स यहां पर कर रहे हैं और इसमें आपका आज डे नंबर 45 है इससे पहले मैं 44 days करा चुका हूँ यानि कि 44 classes आपकी हो चुकी है और मैं यहां पर आपको 568 questions करा चुका हूँ ठीक है तो आयोब कि आपने वो बहुत ही अच्छे से समझ लिये होगे उनकी practice भी कर लियोगी अच्छे कासी और यहां पर मैं आपको जितने भी sentences समझाओंगा सारे के सारे जि इंग्लेश जो है आपकी लैंग्वेज है ठीक है और एक लैंग्वेज में टाइम टाइम पर चेंज आते रहते हैं आप किसे लैंग्वेज में यह नी कर सकते हो कि कोई रूल बना दिया और फिर उसको बिल्कुल strict हो जाओ हम कभी भी बोलते हैं तो हमें बोलने में इजीनेस होनी चाइए है तो लैंग्वेज आपकी हमेशा बैंड हो सकते है ठीक है उसके रूल्स जो होते हैं बैंड हो सकते है ठीक है तो इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखें तो यहाँ पर हम क्या कर रहे होंगे पार्सें के तुरू समझेग और सबसे बढ़िया यह जो language समझने का तरीका होता है ना सबसे बढ़िया वो होता है कि हम उसका logical explanation है ना वो समझ रहे हो आपे वो आपका हमेशा काम आएगा ठीक है? rules आपके हमेशा काम नहीं आएगे ये बात आप समझ लो तो यहाँ पर हम अपनी logical explanation ही समझ रहे होंगे ना कि हर word का sentence में क्या-क्या use है तो आपको unnecessary जो words है या फिर आपको कहां error हुई है ये सारी बातें देखकर इसमझ में आने लग जाएगी ठीक है? चलो भई तो आज का session शुरू करेंगे फटाफट से question number 569 को देखते हैं जो हमारा आज का question number 1 है तो देखो क्या लिखा हुआ है अपने पास we need to surround ourselves with caring people particular learned ones who bring hope and support to our hearts and mind and with whom we can communicate यानि कि हम सब को अपने आसपास ऐसे लोगों को रखना चाहिए जो हमसे प्यार करें और जो हमारे heart में hope लेके आए support करें हमें और जिनके साथ हम बातचीत कर सके अपने cutting time पर भी है ना ये सारी बाते आपकी लिखी हुई है तो अब बड़े द्यान से देखना यहाँ पर अपना क्या क्या होने वाला है कि करके देखेंगे यहाँ पर आपका जो we है यह we क्या बनेगा भई भी अपना यहाँ पर subject हो जाएगा ठीक है क्या होजाएगा subject हो जाएगा यह जो need है यह need क्या हो जाएगा need अपनी यहाँ पर main work हो जाएगी क्या हो जाएगी main work अब देखो यह जो two surround लिखा हुआ है they two surround क्या होगा भई 2 plus का we won वाली form है ना और यह यहाँ पर आपका काम किसका करेगा, infinitive का काम करेगा, किसका काम करेगा, infinitive का, अच्छा, अब यह infinitives होते क्या हैं, यह आपके semi-verbs होते हैं, semi-verbs का मतलब क्या है, इसके अंदर कहीं न कहीं किसका है, verb का है, क्योंकि बना किससे है, verb से ही तो बना है, देको, v1 इसमें है, यूज हो रहा है तो यह सारे जो होते हैं जैसे आपका infinitive हो गया past participles हो गए चाहें आपकी zerons हो गए यह सारे verbs से मिलकर बनते हैं तो हम इनको क्या बोल देते हैं हाँ, तो मैंने पूछा, to surround whom तो हमने बोला, home का answer मुझे मिला यापर ourselves है तो ये ourselves क्या है यापर आपका infinitive का object है तो ये क्या हो जाएगा ? object of infinitive ठीक है ना क्या हो जाएगा object of infinitive ठीक है चालो अब आगे आते हम यहापर यह जो वेद है यह विद क्या हो जाएगा यह विद अपना यहापर proposition हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा विद अपना proposition हो जाएगा अब आगे देखो caring people अब यह जो caring people, इसमें आपका people क्या बनेगा, ये people आपका बन जाएगा, इस proposition का object यानि की PO, और अब आप पूछोगे किसर ये caring क्या है, तो ये caring people को qualify कर रहा है, people कैसे हो, caring हो, ठीक है ना, तो ये caring क्या हो जाएगा, आपका adjective का function करने लगेगा, किसका काम करने लगेगा, ये adjective का, ठी अब देखो, अब मैंने आगे क्या लिखा हुआ है, particular, अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, चुपके से, यहाँ पर ये देखो, क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आपका particular, अब आपको मैं एक बात मुझता हूँ कि जो adverbs होते है ना, adverbs का काम क्य क्वालिफाई करें, चाहें आप किसी वर्ब को क्वालिफाई करें, चाहें आप किसी क्लॉस को क्वालिफाई करें, ठीक है ना, जब कोई किसी क्लॉस को क्वालिफाई करता है, तो वो भी adverb ही कहलाता है, ठीक है, यह बात आप बिल्कुल ध्यान रखना, कि जो भी अपनी क किसी clause को कोई word अगर qualify कर रहा होगा तो हम उसे क्या बोलेंगे adverb बोल रहे होंगे clear है इतनी इसी बात तो अब देखो यहाँ पर यह जो particular है फिर मैंने आगे क्या लिखा हुआ है loved ones who bring यह जो आपकी पूरी की पूरी बात है फिर यह जो who लग गया ना इस हुने loved ones को qualify करना ठीक है जो पूरे के पूरे loved ones को qualify कर रही है अच्छा यहाँ पर हम यह थोड़ी से space लेने के लिए इन सारी चीजों को मैं यहाँ से हटाऊंगा तो आप अगर एक बार screenshot लेना चाहो यह फिर pause कर लेना फिर मैं आगे बढ़ रहा हूं ठीक है तो यहाँ पर आप एक बार pause कर करने बैठ ही है ठीक है और यह जो particular है ना यह particular basically यहाँ पर क्या होना चीए particularly होना चीए क्योंकि अगर मैंने देखा यह particular क्या कर रहा है पूरे के पूरे clause को qualify करने का काम कर रहा है और qualify तो हमेशे एक adverb करेगा और adverb आपका particular नहीं होता है क्या होता है particularly होता है ठीक है तो यह पर यूज किसका करना पड़ेगा पर्टिकुलरली का हमें यहाप पर यूज करना पड़ेगा इतनी से बाद आप समझ पाए क्या चलो अब देखो बड़े थांसे आप पर्टिकुलर को हटागर गें आपर मैं सीधा य जोड़ देता हूँ तो यह आपका पर्टिकुलरली हो अब यह क्या हो जाएगा आपका एडवर्ब हो जाएगा ठीक है क्या हो गया एडवर्ब हो गया क्यूंकि यह पूरे के पूरे इस क्लॉस को क्या कर रहा है क्वालिफाई करने का काम कर रहा है इस बात को समझें आप कौन से क्लॉस को यह पूरा का पूरा जितना मैंने इस अंदर कर दिया है ना इस पूरे के पूरे red box को ये qualify कर रहा है की नहीं कर रहा है मैंने बोला particularly तो particularly कौन है वो loved ones है जोने की ये सारी की सारी जिनकी ऊपर कहानी चल रही है ठीक है बासमझ में आपाई मेरी चलो अब देखो यहाँ पर ये जो loved ones है इसको यह जो relate कर रहा है, यह कौन कर रहा है, who कर रहा है, ठीक है न, तो who का जो, अब यह who क्या बन जाएगा, basically यहाँ पर हमारा subject बन जाएगा, क्योंकि यह आपकर relative pronoun है, ठीक है न, बात मेरी समझ पा रहे हैं न, सभी लोग चलो, अब यहाँ पर यह जो bring है, यह bring अपनी main verb ह हो जाएगी, bring what, तो hope, यहाँ अपना यहाँ पर क्या होगा, object हो जाएगा, अब यह जो end है, आपको पता, end क्या होता भी conjunction होता है, और end जो conjunction होता, उसका use क्या होता है, basically अगर मैंने एक conjunction use किया, कौन सा end, तो उसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो चीज आपकी होगी, वही च तराजू की तरह काम करता है, मैं आपको यह बात अल्रेडी बता चुका हूँ बहुत बार, इसलिए मैं आपसे बोलता है, अप हमेशा lectures को एक line में देखा करो, ऐसा नहीं की बीच में उठा के कुछ भी देखने लोगो, क्योंकि क्या होता है, मैं आपको पता नहीं कहाँ प आपका relate कर रहा है, ठीक है, मेरी बास समझ पा रहे हैं कि आप सभी लोग, चलिए, अब देखो यहाँ पर यह जो आपका to है, to अब क्या होगा, यहाँ पर अपना to हो जाएगा proposition, to क्या हो जाएगा, proposition हो जाएगा, अब इस proposition को अपना object चाहे होगा, बोलो हाकी नहीं, clear है, तो यहाँ पर इस to proposition का object कौन बनेगा, तो बड़े ध्यांसे आप देखेंगे, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, to are hurts and mind, अब बात बड़े ध्यांसे सुनना, कि यहाँ पर मेरा क्या है, to hurts and mind, मैंने आपसे क्या बोला, and का जब भी मैं use कर रहा हूँगा, तो उसका मतलब क्य है, दोनों साइड आपका, same same function होना चाहिए, तो अगर इस to proposition का object बनेगा, आपका hurts, तो यह जो minds है ना, यह भी two proposition का object बनेगा, और यह बात मैंने आपको अल्रेडी बहुत अच्छे से explain की हुई है, I hope कि अब समझ पा रहे होगे है ना, तो यह जो minds और hurts है, यह दोनों की द हमारा यहाँ पर एक ही adjective use हुआ है, hour, तो मैंने उसे एक ही बार use कर लिया, अगर अलग-अलग adjective use हो रहे होते, लटसी यहाँ पर अपना our hurts and your minds, तो हमें अलग-अलग लिखना पड़ता, लेकिन only hour का use हुआ है, तो मैंने इसे एक ही बार use किया है, लेकिन यह जो hour है ना, सारी चीज़े पता होनी चीए, बच्चे आदा धूरा ग्यान लेकर के बैठ जाते हैं और फिर उनको समझ नहीं आता, ठीक है, तो अब देखो, इसके बाद क्या है फिर end, अब यह वाला जो end है ना, यहाँ पर हम चीज़ों को अलग कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि अब देख होगे, यहाँ पर हम भी लिखा हुआ है, और यहाँ पर वी लिखा हुआ है, बड़े ध्यान से देखना, अब यहाँ पर मैं आपको क्यों हमेशा पार्सिंग की उपर जोड देता हूँ, आपने अगर ऐसे ही देखाने sentence, आपको पार्सिंग का जादा मतलब नहीं पता है, आपको उसका use करना नहीं आता, तो आप देखो कि यहाँ पर हूम का भी use हुआ है, वी का भी use हुआ है, तो यहाँ पर यह जो verb है ना, यह किसके लिए use हो रही है, वी के लिए की हूम के लिए, हाँ बही, तो यह जो with है ना, यह with proposition के बाद हूम क्या बनेगा, इस proposition का object और पैसे भी हूम अपना objective के इसमें use हो रहा है तो यह क्या हो जाएगा पी हो यानि की propositional object हो जाएगा बात मेरी समझ पा रहे हैं फिर यह जो वी बनेगा न अब यह वी क्या बन जाएगा subject बन जाएगा can अपना यहाँ पर verb हो जाएगी modal है basically यहाँ पर यहाँ का helping verb बन जाएगा ठीक है modal है तो यह क्या हो जाएगा helping verb अच्छा अब यह क्या है communicate communicate क्या बनेगा यहाँ पर अपना main verb बनेगा ठीक है क्या बन जाएगा communicate अपना यहाँ पर main verb तो बहुत ही प्यारा यह sentence था I hope कि आपको यहाँ पर तीन चीज़ों का यूज हुआ है बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा अब देखो और तो अपनी छोटी से मैं आपको यहाँ पर भी sentence बतागर के examination देने जाते हो ना तो आपको almost सारी की सारी error समझ में आ जाएंगी आपको यह कोई टेस्ट देके देखना आप इस position में आ गये हो कि आपको यह error का test दो तब आपको चीज़े जो है clear होनी शुरू हो जाएंगी ठीक है चलो खैर अगले question पर आते है question number 570 ठीक है अच्छा एक सीखने में अपना time waste कर दूंगा तो एक बात होती है कि एक होता है time को invest करना और दूसरा होता है waste करना तो आपको इन दौनों चीज़ों में आपको difference पता होना चाहिए अगर आपको अपने mind को train कर रहे हो अगर अपने mind को कुछ सिखा रहे हो तो वह आपका time invest करना होता है औ और अगर आप time को waste कर रहे हो लेट से आप PUBG खेलने बैट गए हो या फिर कोई game खेल रहे हो या फिर आप अपना time waste कर रहे हो YouTube पर ऐसी चीज़ देखने के लिए जहां पर आपको कोई मतलब ही नहीं है लेट से आपको CT के बारे में सब कुछ पता है जो आपकी notice में आच जो precious examination से आगे उनका time waste करोगे ठीक है और आपका एक बात बोलता हूँ let's say आप खाना खाते हो खाना खाने में time जाता है लेकिन वो क्या होगा खाना खाने में जो आपका time जा रहा है वो invest हो रहा है क्योंकि आप उससे क्या हो रहा है आपकी body को fuel मिल रहा है तो इस बात को आ यहाँ पर मैं अपना time waste कर रहा हूं ठीक है तो आपको चीज़ें अपने आप clear हो जाएंगी कोशें नंबर 570 देखते हैं अपनी ज्यान की गंगा बीच बीच में आती रहेगी कोई बात नहीं अपार्ट फॉम दीस देखते हैं UNICEF is an international organization तो यहाँ पर आप एक बात नोट क आपको चीज़ें जो है ना मैंडी में एक बार बैठ जाएं और अगर आपके मैंडी में एक बार बैठ गई ना तो वह आपको बार बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ठीक है organization का नाम हो जाए या फर किसी party का नाम हो जाए ठीक है party जैसे BJP है को अगरेस है सब क मुझे आप एक बर comment section में बता है यह जो committees की spelling है क्या मैंने यहाँ पर सही लिखी हुए क्योंकि आपके सची में कई बार यह misspelled words में आया हुआ है ठीक है चलो खैर अब देखो यहाँ पर हमें क्या करना होता है कोई भी आपका name of organization आजाए name of party आजाए name of committee आजाए तो उसके स क्लिक तो होई गया होगा ना कि इसके आगे हमें क्या करना पड़ेगा दा article का use करना पड़ेगा error तो पता चल लगी कि फर्स्ट वाले option में error है ठीक है छोटी से parsing वो भी देख लो दा unicef अपना यहाँ पर यह क्या बनेगा subject हो जाएगा और यह is क्या है काम तो इसका helping verb का बैठी हुई है तो यह जो एस है ना यह basically अब main verb का काम नहीं आपर linking verb का काम करेगी क्योंकि जब जब आपकी helping verb main verb का काम करने लग जाए तो वो क्या हो जाती है linking verb हो जाती है चलिए अब देखो linking verb अगर आगे है तो आपको पता है आगे जो भी use होगा अपना object नहीं होगा वो क्या कर रहा होगा अपना कहीं न कहीं subject को ही compliment देने का काम करेगा तो हम उसे क्या बोलेंगे subjective compliment जैसे कि अब यह जो international organization है यह क्या कर रहा है UNICEF को एक तरीके से compliment दे रहा है कि हाँ यूनिसेफ क्या एक international organization है अपना यह subject के बारे में ही बता रहा है तो इसको हम क्या बोल द the next question पर आते हैं question number 571 देखो भई यहां पर क्या लिखा हुआ है तो देखो अब हमें यहां पर क्या दिरक्क है the boy who studies hard he will pass with flying colors ठीक है तो यहां पर एक एक गरगे बड़े ध्यान से देखना आपका जो यहां पर doubt होता है regarding the relative pronoun वो आपको यहां पर clear हो जाएगा यहां पर यह क् the boy लिखा हुआ है इसको यह relate कर रहा है यानि कि यह अपना क्या हो जाएगा यहां पर relative pronoun हो जाएगा क्या हो जाएगा यह अपना relative pronoun हो जाएगा ठीक है clear है इतनी सी बात क्या हो जाएगा यह अपना relative pronoun अब बात को बड़े धान से देखना अब चुंकि यह अपना relative pronoun है तो य यह जो स्टडीत है ना ये स्ट एक वर्ब है ठीक है इस पे लिए जो सब्जक्ट का काम करेगा वो कौन करेगा हूँ ठीक है ना यह हूँ क्या बन जायाएगा सप्जर्ट मन जाएगा तो यह स्टडी ईज क्या हो जाएगा मे lut वर्ब हो जाएगी ठीक है स्टडी क्या हो जाएगा में वर्ब अब यहां पर आप बड़े दांसे देखेंगे आगे क्या लिखा हुआ है इस्टडी यहां पर अपने पास में यह यहां पर आपका बेसिकली हो क्या जाएगा यहां पर आपका बेसिकली हो क्या जाएगा यह आप दा बॉय के साथ में अगर ही का जो यूज है ना वो आप बार-बार करने का सेंस आ जाएगा ठीक है तो अब जड़ा त्यान से देखना यहां पर क्या करेंगे हम यहां तो आप हू को अटा दो ठीक है या फिर आप ही को अटा दो लेकिन अब इरर हमें देखते अटा देता हो ना तो यह अपके लिए सीधा न बन जाएगा और इस विल्ल सब्जेक्ट मिल्गया वह फॉषूश होगहे घए यह में अपने अपने हिस्ट्रा लगा हुआ तो colors ठीक है ना यह colors क्या बनेगा इस preposition का object यानि की pure बन जाएगा और यहाँ पर यह flying क्या कर रहा है OUR इस colors प्रफाही कर रहा है यानि कि यह क्या हो जाएगा आपका adjective का काम देगा ठीक है ना किसका काम कर देगा इस का function क्या हो जाएगा adjective का तो आपको clear हुआ यहाँ पर error किसमें होगी आपके second वाले option में error हो जाएगी जहाँ पर हमें he को eliminate करना पड़ेगा ठीक है आपको समझ में आ गया होगा कि हमें he को eliminate करना क्यों है क्योंकि अब इसकी कोई needy नहीं है क्योंकि हम यह particular boy के बारें बात कर रहे हैं जो कि already यहाँ प आपको थोड़ा सा वाइस में उपर नीचे अप लोग दिख सकता है तो इसको थोड़ा सा बीर करें बट आपको जो चीजें हैं वो मैं आपको explain कर दे रहा हूं I hope कि अगर कोई आपको डाउट आथा तो डाउट आप अपना comment section में जुरूर पूछ लेना ठीक है as always doubts में या फिर आप ग्रूप में पूछ सकते हो या फिर आप मुझसे एफ भी पर भी direct message करके पूछ सकते हो ठीक है सबकी link आपको description में मिल जाएगी चलो अब देखो यहाँ पर क्या है अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है as a person who believes that honesty is the best policy I feel that politics are not my cup of tea तो यह देखके आपको यहाँ पर error तो समझ में आगी होगी कि यह जो अपना लिखा हुआ है politics यहाँ पर अपना लिखा हुआ है जो कि यहाँ पर इसका subject बन रहा है और अगर मैं इस politics की बात करूँ तो यह होता singular है ठीक है ना कैसा होता है यह आपका singular subject होता है अब यहाँ यहां पर आपकी जो वर्ब आएगी वह भी सिंगुलर आएगी या नहीं कि यहां पर अपना इस आ रहा होगा ठीक है न तो बहुत ही इसी है आपको समझ में भी आगई होगी अपनी थर्ड वाले अप्शन में हो जाएगी अब हम अपना जरा काम शुरू करते हैं काफी अच् अपना यहां पर क्या हो जाएगा अपना यहां पर एक प्रेपोजिशन बनेगा ठीक है अब इस प्रेपोजिशन का जो अबजेक्ट है वह कौन बनेगा यह जो परसन लिखा हुआ है न यह परसन क्या बन जाएगा अब देखो यह जो परसन है न यह बन गया है पियो और इ इसको बनातो दिया यहां पर लेकंन कहीं नए इसको सब्जेक्ट भी बनाया है लेकिन कैसे इन्डरेक्टी विप ज्यादा यूज़्फ वह thinly यहां लेटाय। ठीक है अब इसके बाद में यह दैट क्या हो जाएगा अपना यहां पर कंजंक्शन हो जाएगा और इसके बाद में यह जो honesty है यह honesty अपना यहां पर subject हो जाएगा और वैसे भी honesty यह आपकी प्रोवर्ब भी है कोई नहीं है कि एक बार अगर मिसकी पार्सिंग करते हैं तो यह subject हो जाएगा आपकी यहां पर में वर्व यानिकी लिंकिंग वर्व बन जाएगी ठीक है यह आपको समझ में आए गया होगा अब इसके बाद में यह जो दा बैस्ट पॉलिसी अपना यहां पर क्या बनेगा सब्जेक्टिव कॉंप्लिमेंट बनेगा और यह बेस्ट क्या कर रहा है डिगरी बता रहा है सुपर लेटर डिगरी हो जाएगी ठीक है चलो अब देखो आगे अपना यह क्या है भई आई इसकी मैन बत जाएगी अब देखो यह डैट अगेन आपकर कंजंक्शन हो गया यहां पर और फिर यह सब्जेक्ट का जो वर्व बनेगी कैसी बनेगी सिंगलर क्यूंकि पॉलिटिक सापर सिंगलर सब्जेक्ट होता है तो यह क्या हो जाएगा singular हो जाएगी पिर इसके और यहां पर अपनी अगेन और इस प्रपोजिशन को अपने एक होगा तो यह जो टी है ना यह टी क्या बन जाएगा इस प्रपोजिशन को अब्जेक्ट यानि की पियो क्लियर है सभी को समझ में आगया पार्सिंग देखो इतने बढ़िया यह सेंटेस अगर मैं पार्सिंग मिलता है ना उसको आप एक बार नोट डाउन करते जाएकर हास से ठीक है स्क्रीन शॉट का ओप्शन तो ही सही लेकिन आप अगर नोट डाउन करोगे तो आपके लिए ज्यादा बैटर रहेगा है ना चलो अगले कोशन पर आते हैं कोशन नमबर 573 पर मुवान करते हैं है आपका कोई लेट से जैसा पॉलिटिक्स हो गया तो यह जो होते हैं आपको पता ही है अब कोई एक बुक का नाम है तो वह सिंगलर ही होगी है न तो यह तो चोटी-मोटी बातें सब बच्चों को समझानेवाली बातें होती है कि यह बात तीर होगी तो यहां टेल सीदी अपना यहाँ पर singular subject बन जाएगा जो कि एक book का नाम है तो यह हो जाएगा आपका singular subject और इसके बाद में यह आर नहीं आएगा यहाँ पर क्या आएगा इस आएगा इस अपनी helping वब हो जाएगी और written क्या है भई मेन वब हो जाएगी by क्या हो जाएगा by अपना यहाँ पर proposition हो और इस proposition का जो subject है वो कौन बनेगा Charles Dickens यह भी एक नाम है जिन्होंने इस book को लिखा हुआ ठीक है अब आपको यह by proposition देख करके कुछ खयाल आ रहा है क्या आपके दिमाग में क्या खयाल आ रहा है भई यह जो अपना sentence है किसमें लिखा हुआ है यह passive voice में लिखा हुआ है क्य है by proposition का let's say कभी-कभी हम two proposition का भी यूज करते हैं तो वहाँ पर अपना जो वाइस होती है वह कौन सी होती है passive voice ठीक है नहीं तो हमेशा आपका डूरी subject बन रहा होता है active voice में clear एतनी सी बात आपको मैं active passive voice में क्या अंतर होता है basic वह भी आपको बता ही चुका हूँ मैं कि हम ह हमें जुरूरत क्या पड़गी पैसे voice लाने की जुरूरत क्या थी ठीक है तो यह सारी चीजें आपको अल्रेटी बता रख बता चुका हूँ तो इसमें time waste करेंगी जुरूरत है नहीं अगले question पर आते है question number 574 error अपनी इसमें second option में है ठीक है चलो how to number 574 देखो या फी क्या हो जाएगा है आपका मतलब होता है illegal यानि कि not allowed by lock ठीक है किया अपका illegal हो गया clear अब जो होता है इसका मतलब होता है to get information to get information और reaction ठीक है यानि आपके पास कोई information आपको चहही कोई reaction छाहिए हो ठीक है इसका मतलब डौनों ही होता है information आफर reaction ईसको आप ध्यान रखेंगे from somebody from somebody और यह कोई आसानी से नहीं मिलता है with difficulty with difficulty with difficulty ठीक है ना तो आपको I hope कि अब बात clear हो गई होगी कि illicit क्या होता है, illicit होता है आपका illegal कोई चीज हो या आपकी यानि कि not allowed by law हो और जो illicit होता है उसका मतलब क्या होता है या हमें किसी से कोई information निकालनी हो या फिर कोई reaction निकालना हो और वो हमें बहुत ही difficulty से मिले तो अब आप जराए sentence को देखो बड़े धान से अब मैं इसको जराए एक बार हटा रहा हूँ आप इसको no down करना चाहो तो कर ले ना काफी important है आती रहती है इसी चीज़ें आपके examination में देखो do the police tried अब ये जो do है इसका function किया है आप देखो दो का function ये as a adverb भी काम कर रहा होता है और ये as a conjunction भी काम करता है लेकिन यहाँ पर जो इसका function है ना वो as a conjunction ये काम कर रहा है और ये adverb कब बनेगा जब ये adverb वाला function करेगा पर जब यह किसी पूरे की ट्र जायेगा और देखो जो इसके बाद में और यहाप जो ऑफ से इसको कॉल्फाइ कर रहा है और यह क्या हो जाएगा ऑफ क्या हो जाएगा अब देखो यह जो आफ है ऑफ क्या बन जाएगा अपना यहां पर प्र्फॉजिशन हो जाएगा इस प्रफॉजिशन का उबजेक्ट क новых बनेग pamडेका तो यह जो मेथड सेना यह यहां पर एक बार मैं काट के यह नीचे लिख देता हूं आपको चीज़े थोड़ी क्लियर रहें अब यह जो टू इलिसेट है ना यहां पर ऐसा टू इलिसेट लिखा हुआ यह टू प्लस का भीवन मैंने आपको बताया है इलिसेट भी आपका वर्ब होता है इसका फंक्शन क्या हो जाएगा Infiniteive का function हो जाएगा किसका function हो जाएगा अच्छा Infiniteive क्या होते हैं आपके Samiva यह क्या हो जाएगा ने आपका object of elicit हो जाएगाrium हो जाएगा clear है मेरी बात मच में आगे सभी को चालो अब देखो neural कि यह मों है यह फ्राम क्या हो जाएगा कि आप पर्पोजिशन अब क्या व बाटेटनिंगिन अब मतलब अबर सने स्ट forest अरण वो दे बन जाएगा दें का हो जाएगा सब्जेक्ट लोगा अपनी मेऑन चल गई है पूरे संटेंस को आपको क्लियर हो गया होगा अगर कोई डाउट आता है तो अपने डाउट कमेंट सेक्षिन में पोस्ट करना ना भूले ठीक है तो यहां पर हमारा इरर किसमें हो जाएगी वाले उप्षिन में जो है अगले कोशन पर आते हैं कोशन नंबर 575 दे है ठीक है तो यही क्या हो जाएगा ही अपना यहां पर सब्जेक्ट हो जाएगा आस्ट अपना यहां पर मेंवर्ब हो जाएगी मी हो आपका यहां पर ऑब्जेक्ट हो जाएगा ठीक है ना अब यह जो वाट है यह वाट आपका किसका काम कर रहा है कंजंग्शन का यह आप यह conjunction हो गया तो इसके बाद में आपका I use होगा यह अपका क्या हो जाएगा सब्जेक्ट हो जाएगा ठीक है अब देखो यह अगर आपका ठीक है न समझ में आ गया यह अपनी helping वब होगी doing अपनी हापर main वब हो जाएगी ठीक है न चलो अब देखो यह जो out in the street लिखा हुआ है यह out in the street बिसकली out in the आपका मतलब ही इसका यह होता है कि बाहर आपका है अब यह जो street है इसका object बन जाएगा यानि PO बन जाएगा और इ कि यह जाएगा आपका डेमांस्टेटेव हो जाएगा clear है बस समझ में आ रही है थोड़ी से मेरे गले में पता नहीं क्यों सोर्नेस हो रही है तो थोड़ा सा lecture को आज थोड़ा छोटा ही रखते हैं एक बार मैं कुछ एक questions और बता देता हूं आपको सुजट अपना लेफ्ट दार क्लास यानि कि नो सुनर सुरी थोड़ा सा कफ आ गया देखें यह जो नो सुनर है यह अपना बेसकली क्या है यह जो नो सुनर है जो भी हमारा नो सुनर हो गया स्कार्सली हो गया बेरली हो गया ठीक है यह सारे वर्ट्स क्या होते हैं स्कार्सली बेरली रेरल यह सारे की सारे वर्ड्स आपके क्या होते हैं यह अपने नेगेटे वर्ड्स होते हैं ठीक है और यह हमेशा क्या कर रहे होते हैं इनके साथ में पार्शल इंवर्जन का यूज होता है ठीक है किसका यूज होता है पार्शल इंवर्जन क्या होता है और आपका कंप्लीट पहले क्या करेंगे पहले हम helping वब करें फिर subject का फिर main वब कर ठीक है लेकिन आपका जो complete inversion होता है उसमें क्या कर रहे होते हैं helping वब आती है फिर main वब आती है इसके बाद में subject आता है ठीक है तो कई बार बच्चे आपर confused हो जाते हैं कि अपना अगर उन्होंने देख लिए helping व पूरा का पूरा मैं आपको इनवर्जन का chapter पढ़ाना पढ़ाने की सोच रहा है क्योंकि कई सारे बच्चों को दिख्कत आती है ठीक है हम यहाँ पर क्या बात करें नो सुनर यह सारे वर्ट्स क्या करते हैं अपने साथ में इनिवर्जन का यूज कर रहे होते हैं और दूस अब देखो, यहाँ पर no sooner है, correct हो गया, did है, यह भी correct हो गया, inversion का use किया है, हमने यहाँ पर pune अपना यहाँ पर subject हो गया, did अपनी helping verb है, ring अपनी main verb है, और the bell अपना यहाँ पर object हो जाएगा, ठीक है, इतनी सारी इस बात तो अपनी बिल्कुल correct हो गई है, इसके बाद में the boys left the class, इसके बाद में यह जो the boys है, यहाँ पर subject हो जाएगा, और इसके बाद में left क्या हो जाएगा, main verb हो जाएगी, और यह class अपना object हो जाएगा, ठीक है, तो अब आपको यहाँ पर एक चीज दिखी होगी, कि हमने जो conjunction है, उसका use ही नहीं किया, तो हमें क्या करना ठीक है, जो अपना core-lative conjunction है, वो हमें यहाँ पर लगाना पड़ेगा, तो अपनी error किसमें हो जाएगी, third वाले option में अपनी error हो जाएगी, clear है, सब को समझ में आ गया, या अगले question पर आ जो यह जो class है, यह आपका object मनेगी, ठीक है, चलो, अगले question पर आता हूँ, question number 577, यह के साथ में जो condition होती है, अब बात को समझना, unless और until के साथ में condition का case क्या होता है, मुझे आपको यहाँ पर टाइम लाइन के help से बताना पड़ेगा, let's say अपना present का time है, ठीक है, यह कोई present का time है, और मैंने आपको यहाँ पर कोई condition दे दी, तो अब इस condition का जो result होगा, इस condition क जो मुझे result देखने को मिलेगा, वो कहाँ पर देखने को मिलेगा, of course ही बात है, मुझे future में देखने को मिलेगा, तो आप यह बात हमेशा दान रखना, until और unless के साथ में जो भी condition आती है, क्या बोल रहा हूँ मैं, जो भी condition आती है, वो तो होती है अपनी present tense में, और जो उसक से बोलता हूँ, यहाँ पर वो बहुत important चीज़े हैं, अगर आपको वो याद रह जाएंगी, आपको ध्यान होने लग जाएंगी, इस सारी चीज़ें, तो आपको बहुत ज़्यादा help होगी, ठीक है, चलो खेर, मैंने क्या बोला, आपका unless और until जो है, उसके साथ में क्या ह जो result होगा, अपको फ्यूचर में होगा, ठीक है, अब देखो, एक बार मैं आपको question में और बता देता हूँ, आपको चीज़ें जो है, और clear हो जाएंगी, क्या लिखा हुआ है, unless, ठीक है, unless aid arrives, यानि कि जब तक आपकी aid जो है, वो मिलेगी, अब जो condition है, आपकी aid arrive होनी च condition अपनी आपर present indefinite में लिखी हो, यह कोई दिक्कत नहीं है, मुझे, चलो, आप इसके बाद यह जो विदेन है, विदेन तो अपना proposition है, कोई दिक्कत नहीं है, विदेन अपना proposition होगी, अच्छा, यहाँ पर यह जो add है, यह add आपका subject है, और arrives आपकी यहाँ पर main verb है, अब आप से मैं एक question आज का put करता हूं, यह जो next है, यह next क्या होगा, इस next का आप मुझे part of speech बता दें, जरा फटाफर से comment section में, ठीक है, चालो, अब देखो, यहाँ पर यह जो thousands are starving है, अब बड़े द्यांसे आप यहाँ पर देखें, मैंने क्या बोला, आप से condition जो है, वो तो लेकर उसका जो result है, वो मुझे future में ही तो देखने को मिलेगा, अगर मेरी condition present की है, तो देखो, यह जो starving वाली condition है, यह मुझे future में देखने को मिलेगी, अगर यह future में होगी, यापर हम किसका use करेंगे, यापर हम future tense का use करेंगे, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, thousands are starving क्या लगा दूगा, thousands will stop, बात मेरी समझ बारे हैं अब आप, मैंने क्या गिया यहाँ पर देखो, unless के साथ में जो condition है, वो present में होगी, इसका जो result है, वो मुझे future में बनाना पड़ेगा, clear है मेरी बात, समझ में आई है, चलो, error अपनी third वाले option में हो जाएगी, अगर आपक में तीन साल से काम कर रहा हूँ, अब आपको पता होगा, कभी भी अगर हमारा point of time होता है, point of time basically क्या होता है, आपको specific time है, जिसे मैंने आप से बोल दिया, जब मेरा last birthday हा, तो यह आपका क्या हो जाएगा, specific time हो जाएगा है ना, तो इस तरीके हम time को क्या बोलते है, point of time, कि हम since लगा रहे होते हैं, ठीक है न, point of time के साथ हम क्या लगाते हैं, since का use करते हैं, और अगर आपका period of time आ गया, इसके साथ हम किसका use करेंगे, भई, for proposition का use करेंगे, clear है मेरी बात, समझ में आई क्या, चलो, अब देखो, यहाँ पर आपको error तो देखके पता चल गई होग बीन अपना यहाँ पर क्या होगा, अभी प्रिटिकल होगा, ठीक है, और यह जो working है, यह अपना main verb हो जाएगा, इन अपनी proposition हो जाएगी, और इस proposition को object भी चाहिए होगा, तो यह जो organization है, इसका प्रियो पीओ बन जाएगा, ठीक है, यानि कि propositional object ना कि probationary officer ठीक है, आपको य अफिसर तो probation चाहिए, और बताओ जरा मुझे probation का मतलब क्या होता है, ठीक है, officer बनने वाले ही हो, अगर आप लोग, तो जरा मुझे इसका मतलब भी बता दें, probation का मतलब होता क्या है, चलो, अब यह जो organization हो गया, इसको demonstrate कर रहा है, यह आपका demonstrative objective हो जाएगा, इसके बाद म आपको इतनी बार बता चुका हूँ कि अब आपको कोई इसमें doubt रही नहीं होगा, ठीक है, तो अब मुझे फटाफट से एक बार यह भी बता दो, कमेंट सक्षन में, cardinal क्या होते हैं, और ordinal क्या होते हैं, ठीक है, चलो, अगले question पर आता हूँ, question number 579, और देख लेते हैं, फटाफट से, यह आपके सामने, देखो, neither of the two candidates have paid his subscription, ठीक है, तो अब देखो, यहाँ पर आप बड़े धान से देखना, कभी भी अगर हम neither और either का use करते हैं, ठीक है न, किसका use करते हैं, neither का, या फिर हम either का use करते हैं, तो इनके साथ में हमेशा आपका singular वापका use होगा, क् यह जो आपकी neither और either होते हैं, यह अपने आप में singular subjects होते हैं, क्या होते हैं, यह आपके singular subjects होते हैं, मेरी बाद बड़े धान से आप सुनना, ठीक है, यह क्या हो गए, singular subjects हो गए, अब आप बोलोगे कि sir, यहाँ पर तो दो candidate की बात करी गई है, तो इसके हिसाफ़चे तो य object कौन बनेगा, यह जो two candidates है, यह two candidate में जो candidate है, यह तो इसका prepositional object मन गया, और यह two इसको qualify करने वाला क्या बन जाएगा, cardinal adjective बन जाएगा, ठीक है ना, क्या बन जाएगा, cardinal adjective बन जाएगा, clear है इतनी सी बात, अब बड़े धान से आप देखिएगा, कि यह two तो हो गया, cardinal तो यहाँएगा, जो ही सिर्वाब आनीचा, यहाँपर क्या भी, आपका has आया हुआ है, तो यहाँपर ये जो his subscription है न, यहाँपर आप बोलोगी sir, his subscription ही आपने क्यों यूश किया, यहाँपर आपने their subscription क्यों use नहीं किया है, ठीक है, तो यहाँपर आप बिल्कुल doubt में मत रहना कभी भी आपका इदर आजाए चाहें आपका नीदर आजाए आप हमेशा क्या करोगे सिंग्लर सब्जेक्ट बनाओगे सिंग्लर वर्ब बनाओगे अगर यहाँ पर कोई एजेक्टिव आ रहा है आपका पॉजेसिव तो वह भी आपका सिंग्लर ही होगा और यहाँ पर क्या होता था पहले ही अप्पनी प्रसक्रति इंग्लिष कि इंग्लेश उपटीन हंडर्ड के टाइम पर यह बनाई उसाइम पर क्या होता थैन सीसी टिन proud या फिर लट्से कोई एंजीनियर है डॉक्टर तो यह सारे के सारे मैं मैं भब करते थे थे मैं तो हुआने क्या कर लिया कि इसको प्रफर करेंगे मैं को यानि की ही आपर कर रहे होंगे ठीक है तो इसलिए अभी तक यहीं आपका कंवेंशन है वह अभी तक चल रहा है इसमें आपका लॉजिक वाली बात है नहीं ठीक है ना चलो अब इसके लिए ब्रणने मत बैठ जाना कि हरका यूज यू नहीं इसका नहीं ठीक है यह बस अपना कंवेंशन है चोटा सा इसका मैंने आपको रीजन भी बता दिया है तो इसमें ज्यादा बहस करने की जरूरत है नहीं चलो क्या हो जाएगा सब्स्रिप्शन ऑब्जेक्ट हो जाएगा क्लियर है मेरी बात एरर किसमें आ गई है सकेंड वाले उप्शन में अपनी जो है एरर निगल के आ गई है नेक्स्ट कोशन पर आता हूं अगले वाले को देखते हैं कोशन नंबर 580 पर आ जाते हैं जरा तो यह डाइट कर सब्यर्ब्स क्या कर रहा है केसी हो़残ट उसमें थासमें जाता हो गई तो वह भी आपकी आपर healthy helping verb एक काम कर रही है लेकिन main verb का तो यह क्या बन जाएगी linking verb बन जाएगी है ना तो यह जो essential है यह क्या बनेगा भई आपका subjective compliment इस बात कुस मज़बा रहे हैं इसके बाद में फॉर क्या हो जाएगा फॉर अपनी proposition हो जाएगी इस proposition का object कौन बनेगा तो यह जो health है ना यह इसका prepositional object यह नी PO बन जाएगी और यह गुड़िया कर रहे है तो यह अपना adjective हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर मैंने पूरे के पूरे sentence की parsing चली लेकिन मुझे यहाँ पर कोई इरर यहाँ पर दिखी है नहीं ठीक है तो यह क्या हो जाएगा नो इरर हो जाएगा यह यहाँ पर कोई भी इरर नहीं है clear है डाइट अपना सब्जेक्ट है यहाँ पर सिंग्लर वर्व लगी हुई है एसेंशल अपना subjective compliment है फॉर यह प्रपोजिशन हो गई प्रपोजिशन अब्जेक्ट हो गया कोई दिक्कत यहाँ पर है नहीं चलिए तो यह आपके सारे की सार कड दिया करो भार बार बहुत चाहिं यह मुझे आपको बता चुका हूं अल्रेड़ी कि ये सब मत बynnूला प्यूश्य कोई बढ़ी टीच रहेगा कि लाइक करो लाइक करो लेक करो लाइक करो शेयर करो सब्स्ट्राइब अर्या क्यों मैं आपसे बहूं क् regimes together कर लिया करो झाल झाल